सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं गाइस फोटोशॉप की जो हमारी सीरीज चल रही है उसी का बेसिक टूल्स में से जो हमारा एक पार्ट है वो आज हम जो है कवर करने वाले हैं, जो कि आज बेसिकली हम करने वाले हैं मैजिक, राइट। मैजिक के साथ में आज अपन जो है कुछ चीज़ें करने वाले हैं फोटोशॉप के अंदर और ये काफ़ी अमेजिंग चीज़ है जो कि आपको करने में भी मज़ा आएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, दो टूल्स बेसिकली आज अपन देखने वाले हैं। One is spot healing and another one is healing brush tool, right. इन दोनों के बारे में आज जो है अपन देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले Spot Healing से। Spot Healing में देखिए क्या है, बहुत एक अच्छा ब्रश है जो कि आपको बस उसको ये बताना है कि ये वाली चीज़ हमको यहाँ से गायब करनी है और वो गायब करके दे देगा। Let's say हमारे पास ये इमेज है, राइट। मैं इसकी कॉपी बना लेता हूँ। Don't worry, ये लेयर्स के बारे में अपन आगे देखेंगे तो भी अगर आपको नहीं पता कोई बात नहीं। ओके, सो मैंने कुछ इस टाइप से इसको जो है बना दिया, राइट। अब मैं इसको छोड़ता हूँ। अब मैंने क्लिक करके छोड़ दिया एंड इसने जो है फोटोशॉप ने अपना जो एआई का यूज़ करके जो जितना एनहेंस वो कर सकता था उतना ज़्यादा उसने कर दिया, राइट। हाँ, कुछ जगह पे उसने बहुत बेकार किया है, बट बहुत सारी ऐसी जगह है जैसे ये ऊपर वाला साइड बिल्कुल सही है, यहाँ पे हमने को देखने को मिला है, राइट। मैं इसको एक बार कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। अब इसमें भी देखिए Spot Healing में एक होता है कंटेंट अवेयर, जो कि आसपास का जो कंटेंट है उसको देख करके आ, करता है फिल। अब जैसे मैं इसको करूँ तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ये मैंने इसको सेलेक्ट किया, राइट, और इस पूरे को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी अगर मैं इसको छोड़ता हूँ तो let's see क्या रिजल्ट्स देता है ये अपने को, राइट। सी this, अभी यहाँ पे ये जो चीज़ें इसने दिखाई है वो कहाँ से उठा रही है, इस टाइप से, राइट। यानी कि ये क्या करता है, कंटेंट अवेयर, आसपास का जो हमारा कंटेंट है उसके साथ में उसको मैच कराने की कोशिश करता है, राइट। ये होता है कंटेंट अवेयर। फिर एक आता है क्रिएट टेक्सचर, बेसिकली हमारा टेक्सचर क्रिएट करने के लिए, और एक आता है प्रॉक्सिमिटी मैच। ये स, ये सारी चीज़ें जो अपन इसमें यूज़ करते हैं, बट मेनली चीज़ जो, जो हम चीज़ यूज़ करते हैं वो होती है कंटेंट अवेयर, जिससे कि हम जो भी अपन ने करके दिखाया वो चीज़ें हम यहाँ पे कर सकते हैं Spot Healing के अंदर, राइट। ये होती है Spot Healing. बेसिकली बड़ी चीज़ों के लिए नहीं है, छोटी चीज़ों के लिए बनी है। अगर आपको कोई छोटी मोटी चीज़ है जो अच्छे से रिकवर की जा सकती है या जिसके आसपास का जो कंटेंट है वो काफ़ी सही है। देखो अभी मैंने किया तो काफ़ी सही रिजल्ट इसने दिए, राइट। हाँ, कुछ जगह है जैसे ये वाली जगह है और इसके बालों को थोड़ा सा इसने ख़राब कर दिया है, बट अगर अपन इसको करना चाहें इसको भी सेट किया जा सकता है, राइट। अगर अपन एक दूसरी इमेज पे इसको टेस्ट करने की कोशिश करें तो अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे एक नीचे एक टेक्सचर है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि इसका ये जो Spot Healing है ये कैसे काम करता है।
ये रिजल्ट्स भी क्योंकि हाँ यहाँ पे ख़राब हो जाते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि हमारे पास में यहाँ पे जो इमेजेस है ना, आ, ये, ये, ये जो इसका फोटोशॉप है ये क्या करता है कि हमने जहाँ से उठाया है सैंपल पॉइंट और जहाँ पर डाला है, जहाँ पर डाला है वहाँ पे पहले कंटेंट देखता है, उसका कलर वगैरह देखकर फिर उसको मैच कराने की कोशिश करता है, राइट। ये होता है healing brush tool. अब देखिए पहले अपन ने आधे में छोड़ दिया था, इस बार अपन पूरा करके छोड़ेंगे। अब यहाँ पे देखो मैं ज़्यादा आगे आ गया था तो मेरे को कैंसिल करना पड़ता है। एक मिनट, कैंसिल करते हैं इसको। ये मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया, थोड़ा दूर से सेलेक्ट करके ले आते हैं, यहाँ दिख भी नहीं रहा। ओके, यहाँ पे देखिए जहाँ पे मैं ब्रश कर रहा हूँ और इसके साइड पे होता है एक प्लस। प्लस बेसिकली वो पॉइंट है जहाँ से कंटेंट उठा रहा है। अभी देखिए वो प्लस कप के ऊपर चला गया तो ये वहां से कप उठाने लग गया, right. So healing brush tool कुछ इस टाइप से काम करता है। अभी अगर मैं इसको छोड़ूंगा तो क्या करेगा, ये सारी चीज़ें मैच कराने की कोशिश करेगा। सी, इसने मैच कराने की कोशिश की, कलर्स मैच करा दिए, पैटर्न्स लगभग मैच करा दिए, राइट। सो ये तरीका है जिससे कि आप खुद के रिजल्ट्स बना सकते हो without wasting time, because spot healing के अंदर आपको बहुत बार ट्राई करना पड़ेगा तब आपको जो है एक बार मिलेगा एक अच्छा रिजल्ट, बट इसके अंदर आप हमेशा एक अच्छा रिजल्ट क्रिएट कर पाओगे। अब let's say इसको अपन रिमूव कर रहे थे, सो इसको भी रिमूव करके देखते हैं। ये जो इमेज को अपन कर रहे थे healing brush tool से ही, राइट, यहाँ से यहाँ से उठाते हैं कंटेंट, राइट। नीचे वहाँ पे प्लांट लगा हुआ है तो वहाँ तक नहीं जाएंगे, राइट। इसने हील किया, लेकिन क्या किया, यहाँ से देखा इसका कलर, ओके कलर इसका थोड़ा सा ब्लैकिश में है तो हम भी ब्लैकिश करेंगे, राइट राइट। सो ये तरीका है जिससे कि आप रिजल्ट्स अच्छे कर सकते हो, बट इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। अभी इसको मैं हील हटाता हूँ एक सेकेंड। यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप से करना है ताकि ये ये क्या करे, कलर कर दे उसको, और फिर बाद में क्योंकि अब आसपास में सारा का सारा वाइट है तो ये उन सबको मैच कराने की कोशिश करेगा, राइट। अब जैसे यहाँ पे अपने को देखो, अगर सिंगल कलर है तो आप सिंगल कलर में जो है ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो, राइट। जैसे अब ये सिंगल कलर था तो अपन ब्रश का यूज़ कर सकते हैं लाइक this, है ना। बट अगर आपको हील कराना है, जैसे अभी मैंने Spot Healing पे चलते हैं एक बार के लिए, अगर आपको एक ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है लेकिन फिर भी एक अच्छे रिजल्ट्स आपको चाहिए तो आप जो Spot Healing के साथ जा सकते हो। Spot Healing ले लो और उस पर इस टाइप से कुछ कलर कर दो, राइट।
सो ये किया अपन ने इसमें कलर, ये गायब हो गया। कुछ एरियाज है जैसे कि ये वाला एरिया, तो इस पर आप क्या कर सकते हो, ब्रश का यूज़ कर, कर सकते हो। इसके आसपास का जो कलर है उसको लेकर के थोड़ा सा इस टाइप से ब्लेंड करने की कोशिश कर सकते हो उसको, राइट। इसके सर पे ना जाए तो मैं इसकी हार्डनेस बढ़ा देता हूँ लगभग, हाँ थोड़ी कम करनी पड़ेगी, राइट, ओके। अब इसकी कर देते हैं हार्डनेस कम और डन। आप यहाँ पे सिलेक्शन बना के भी कर सकते हो, वो आपके ऊपर है आपको किस टाइप से करना है, राइट। तो इस तरीके से आप जो है पूरी की पूरी इमेज में से इतनी बड़ी इमेज जो है आप यहाँ पे गायब कर सकते हो, राइट। ये एक तरीका नहीं है, एक और तरीका भी है जो कि अपन आने वाले वीडियोस के अंदर देखने वाले हैं, जिसे हम बोलते हैं क्लोन स्टैम्प टूल। ये बेसिकली एक ही टूल रहेगा जिस जिस क्लास के अंदर, उस वीडियो के अंदर, जिसके अंदर अपन पूरा देख लेंगे कि क्लोन स्टैम्प टूल क्या करता है। और ये बेसिकली ये पूरा फुल्ली फंक्शनल और मैनुअल है, राइट। तो इसके ऊपर अपन की जो है नेक्स्ट वीडियो आने वाली है। तो आज की इस वीडियो के लिए अपना इतना ही रहेगा। अगर आपको ये जो है टूल्स अच्छे लगे हों, आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हमारी फोटोशॉप की सीरीज़ काफ़ी आगे जो है जाने वाली है, तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिल पाए। चलिए मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब के लिए बाय बाय।